हेलो फ्रेंड्स, आज हम की केमिस्ट्री के कुछ क्वेश्चंस देखेंगे। जैसे कि सबसे पहला क्वेश्चन है, पदार्थ के परमाणविक सिद्धांत का प्रतिपादन किसने किया था? तो इसका आंसर, राइट आंसर होगा जॉन डाल्टन ने। ठीक है, उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, परमाणु के नाभिक का आकार कितना होता है? इसका राइट आंसर है परमाणु के नाभिक का आकार टेन टू फिफ्टीन मीटर तक होता है और जो परमाणु के नाभिक का व्यास है वो टेन टू टेन मीटर के अपेक्षा बहुत कम होता है। परमाणु के भीतर नाभिक बहुत ही कम आयतन घेरता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन एक अस्थायी कण है? तो इसका आंसर हो जाएगा न्यूट्रॉन। और न्यूट्रॉन की खोज किसने की थी? जेम्स चैडविक ने 1931 में। न्यूट्रॉन जो है इसमें कोई भी आवेश नहीं होता, ये आवेश रहित होता है। न्यूट्रॉन और प्रोटॉन परमाणु के नाभिक में एक साथ पाए जाते हैं और इसे हम एन से डिनोट करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में कौन सा एक किसी तत्व के परमाणु क्रमांक को सही निर्धारित करता है? मतलब परमाणु क्रमांक में किसके द्वारा निर्धारित किया जाता है? तो मेनली उसमें होता है प्रोटॉनों की संख्या। नेक्स्ट क्वेश्चन है, परमाणु के नाभिक में कौन से कण होते हैं? अभी मैंने बताया था आपको प्रोटॉन और न्यूट्रॉन। ये जो है परमाणु के मध्य स्थित धनात्मक वैद्युत आवेश युक्त अत्यंत ठोस क्षेत्र होता है नाभिक, और नाभिक में प्रोटॉन और न्यूट्रॉन पाए जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कौन सा आवेश रहित कण है? मतलब जिसमें आवेश नहीं होता वो है न्यूट्रॉन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, परमाणु में कौन से मूल कण समान संख्या में होते हैं? इसका आंसर है इलेक्ट्रॉन और प्रोटॉन। अगला क्वेश्चन है, सबसे पहले इलेक्ट्रॉन के आवेश का निर्धारण किसने किया था? इसका आंसर है मिलिकन। एक ये अमेरिकी वैज्ञानिक थे, इन्होंने इन्हें 1923 में भौतिक के लिए नोबेल पुरस्कार से सम्मानित भी किया जा चुका है। एक इलेक्ट्रॉन पर कितना आवेश होता है? इसका राइट आंसर है 1.6 point six into ten to the power nineteen coulomb. Next है, रदरफोर्ड के प्रकीर्णन ने किसकी मौजूदगी को सिद्ध किया था? परमाणु के केंद्रक की। Okay, thank you friends for watching this video.